कम्प्यूटर सिखने के लिए हमारे चैनल माई कम्प्यूटर को सब्सक्राइब कीजिए तो आजके इस वीडियो में हम नेटवर्क टोपोलोजी में स्टार टोपोलोजी के बारे में बात करने वाले हैं तो आईए देखते हैं स्टार टोपोलोजी किसे कहते हैं इन स्टार टोपोलोजी आल दा नोट्स आर कनेक्टेड विद अ सेंट्रल डिवाइस काल्ड हब एंड दे शेरिंग अब डाटा इज अनली पॉसिबल थ्रो हब आये चीत्र के माध्यम से हम स्टार टोपोलोजी को समझते हैं तो देखिए सेंटर में हब जुड़ा है और हब से ही हम डाटा को कम्प्यूटर तक सेंड और रिसीब करते हैं तो यही लिखा है कि इन स्टार टोपोलोजी आल दा नोट्स आर कनेक्टेड विद अ सेंट्रल डिवाइस काल्ड हब देखिए सेंट्रल डिवाइस जो है हब इसी से हम सभी नोट सभी कम्प्यूटर को कनेक्ट करते हैं और मैसेज को सेयर करते हैं और जो कि only possible होता है हब से यदि हब नहीं रहेगा तो किसी भी कम्प्यूटर में डेटा का मैसेज send और receive नहीं किया जा सकता है इसे हम star topology कहते हैं आईए star topology के advantage को देखते हैं तो star topology के पहला advantage है it broadcast the message star topology में message का broadcast हो सकता है देखिए hub के जरिये message को send या receive कर सकते हैं computer में आईए second advantage देखते हैं it is less expensive due to less cable देखिए इसमें जो star topology में जो केवल होता है न बहुत ही थोड़ा सा जरूरत होता है देखिए छोटा सफीगर है और ऐसे हमारा कुछ real में भी होता है तो केवल की जरूरत बहुत ही कम होता है और यह बहुत ही सस्ता भी पढ़ जाएगा इसे less expensive due to less cable rates of the network star topology में easy to connect network net new notes नए कम्प्यूटर को easy तरीके से हम इसमें add कर सकते है केवल एक कम्प्यूटर रहेगा और छोटा सा केवल रहेगा हम उससे hop से connect कर देंगे तो data का send और receive किया जा सकता है यह और हमारा तीसरा advantage आइए चोथा देखते हैं if one node failed then it would not be failure of entire network आइए चीतर में देखिए यदि एक कम्प्यूटर हमारा खराब हो गया ना ते किसी भी कम्प्यूटर कोई भी effect नहीं पड़ेगा क्योंकि जो data का transfer होता है वह hub के जर्यूटर होता है तो यह रहा हमारा चोथा advantage हाई यह disadvantage पहला देखते हैं तो disadvantage पहला है इन इस्टार टोपोलोजी वी इस्टार टोपोलोजी में बहुत ही मस्ट रेक्वाइड नेटवर्क होता है जैसे कि लाइक हब स्विच यह देखिए जो disadvantage इसका है न कि इस्टार टोपोलोजी में यदि हब स्विच नहीं रहेगा न तो इस्टार टोपोलोजी किसी कामका नहीं रहेगा भले ही नेटो कंप्यूटर हमने लाकर रख दिया लेकिन अगर हमारे पास हब या फिर स्विच नहीं है तो इस्टार टोपोलोजी किसी कामका नहीं है तो यह रहा हमारा disadvantage आयो सेकेंड देखते हैं इसमें इसमें भी देखिए यह लिखा गया कि यदि हब या फिर स्विच नहीं रहा न तो डेटा का शेरिंग पॉसिबल नहीं हो सकता आये थर्ड देखते हैं इफ हब इस फेल्ड देखिए यदि हब या फिर स्विच ही फेल्ड हो जाए न तो डेटा का रिसीब और सेंड सब कुछ फेल हो जाएगा कोई काम नहीं करेगा आये लास्ट डिस एडवांटेज देखते हैं वी कैन नाट सेंड प्राइबेट डेटा इसमें प्राइबेट डेटा को सेंड नहीं किया जा सकता क्योंकि हब या फिर स्विच किसी भी डेटा को भेजेंगे न तो अस सभी कम्प्यूटर के पास जाएगा इसलिए या इसका डिस एडवांटेज है तो उमीद करें कि आपको इस्टार टोपोलोजी सोन में आया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं लेक्स वीडियो में नेटवर्क टोपिक लेकर थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो